नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं यूपी की एक बड़ी खबर के साथ। उत्तर प्रदेश को जल्द एक और अंतर्राष्ट्रीय Airport की सौगात मिल सकती है। रामनगरी Ayodhya में प्रस्तावित मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय Airport का शिलान्यास इसी माह कराने की तैयारी तेज कर दी गई है। प्रदेश सरकार ने Airport के लिए भूमि का इंतजाम कर लिया है। इस, इसी के साथ ही उत्तर प्रदेश के पांच अन्य एयरपोर्टों का दिसंबर के अंत या फिर जनवरी प्रथम सप्ताह में लोकार्पण किया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार के नागरिक उड्डयन मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी के विधान भवन स्थित अपने कार्यालय कक्ष में आयोजित बैठक में नागरिक उड्डयन विभाग के अधिकारियों के साथ कार्यों की समीक्षा की। उन्होंने प्रदेश के सभी एयरपोर्टों की समीक्षा करने के साथ ही आरसीएस Airport के विकास पर चर्चा की। बैठक में अधिकारियों ने मंत्री को मर्यादा पुरुषोत्तम श्रीराम अंतर्राष्ट्रीय Airport के प्रथम चरण के लिए निर्धारित तीन सौ इक्यावन एकड़ जमीन अधिकृत किए जाने और शिलान्यास के लिए विभागीय तैयारी पूरी होने की जानकारी दी। मंत्री नंद गोपाल गुप्ता नंदी ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि दिसंबर 2021 के अंत तक या जनवरी 2022 के प्रथम सप्ताह तक Ayodhya airport के शिलान्यास की प्रक्रिया पूरी कराएं ताकि जल्द से जल्द मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय Airport के निर्माण का कार्य शुरू हो सके। उन्होंने आगरा, अलीगढ़, आजमगढ़, मुरादाबाद, श्रावस्ती, चित्रकूट, बरेली, झांसी, कानपुर, मेरठ, सोनभद्र, सहारनपुर, ललितपुर, गोरखपुर, हिंडन, प्रयागराज Airport के बारे में विस्तार से जानकारी ली। उन्होंने कहा कि अन्य पांच एयरपोर्टों का भी दिसंबर तक या फिर जनवरी प्रथम सप्ताह में लोकार्पण किया जाए। नंदी ने कहा कि वर्तमान सरकार के आने के बाद से हवाई अड्डों के विकास कार्यों में तेजी आई है। उन्होंने कहा कि जेवर हवाई अड्डे की तरह प्रदेश के दूसरे हवाई अड्डों को भी पीपीपी मॉडल पर विकसित या संचालित करने की संभावनाओं को भी देखा जा सकता है। निर्देशक ने बताया कि कौशल विकास मिशन के तहत विमान क्षेत्र के चार नए पाठ्यक्रम संचालित किए जाने की कार्रवाई चल रही है। इससे प्रदेश के लोगों को रोजगार मिलेगा। बैठक में अधिकारियों ने बताया कि कुशीनगर international airport से दिल्ली की हवाई उड़ान शुरू हो गई है। जल्द ही कोलकाता और मुंबई के लिए भी हवाई उड़ान शुरू होने जा रही है। बताया कि आरसीएस के तहत डेवलप हो रहे Chitrakoot airport के रनवे का कार्य पूरा हो गया है। इसको देखते हुए Airport के लाइसेंस की प्रक्रिया को आगे बढ़ा दिया गया है। मंत्री ने कानपुर Airport के नए टर्मिनल बिल्डिंग के प्रगति की समीक्षा की, जिस पर अधिकारियों ने कुछ तेजी की जानकारी दी। साथ ही यह भी बताया कि कार्य के समापन की निर्धारित तिथि इकतीस दिसंबर को बढ़ाया जा सकता है। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।